हाई फ्रेंट्स अकसर हम लोगों को डिसिप्लीन में रहना, डिसिप्लीन फॉलो करना डिफिकल्ट और बहुत ही गोरिंग लगता है बट माई डियर फ्रेंट्स डिसिप्लीन आपका दुस्मर नहीं है, आपका एक ऐसा दोस्त है जो आपको आपके गोल की, आपकी सक्सिस की याद दिलाता रहता है जिद होनी चाहिए कुछ भी हासिल करने की, वरना उम्मीद तो हर कोई लगा कर बैठा है आज हम डीटेल में बात करने वाले हैं, टेक्नो इंडिया इंवर्सिटी कॉलकटा की, हमने एमिटी, नियो टिया, सिस्टर्स निवेदिता इंवर्सिटी को लेके अगर नहीं देखी हैं, अगर नहीं देखी हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, अगर आप इस पर्टिकुलर इंवर्सिटी के बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप उस पर क्लिक करके सभी इंफोमेशन को चेक कर सकते हैं, और अगर आपको इस पर्टिकुलर इंवर्सिटी या फिर कि किसी भी university को ले के कोई doubt, कोई question हो, तो आप हमसे WhatsApp, Instagram या फिर हमारी वीडियो में comment करके हमसे connect कर सकते हैं, अब आप हमारी app भी download कर सकते हैं, play store से vidya.in app डाउनलोड करके आप हमसे chat कर सकते हैं, और counselling support भी ले सकते हैं, तो चलिए start करते हैं सबस्क्राइब विद्या.in एसी, classrooms, auditorium, library, sports, medical facilities, लगबग सभी चीज़ें विदिन दी कामपस मिलती हैं. Techno India University Kolkata का academic collaboration काफी सारी international universities जैसे की North Western Polytechnic University USA, Globe University USA, Wellington Institute of Technology New Zealand, Institute of Australian Education Australia, Colleges International Scotland UK के साथ भी हैं. इसके साथ साथ इसका industry collaboration, Deloitte, Google, IBM, Blue Star, ICIC Bank, HP, Intel, Narolec, Wipro जैसी companies के साथ भी हैं. I hope आपको पता है कि अब आप विद्या.in के through colleges and universities में online one click में apply कर सकते हैं और आपको काफी सारे application forms में discount में मिल जाता हैं. इसका भी link में in description box में दिया है आप चेक कर सकते हैं. अब हम आपको यहां के offered courses और उनकी fee structure के बारे में बताते हैं. Techno India University Kolkata से आप engineering की field में B.Tech and M.Tech कर सकते हैं. B.Tech आप यहां से computer science engineering, electrical engineering, electronics and communication engineering, biotechnology, civil, mechanical, information technology जैसी branches में कर सकते हैं. जिसकी fees अप्रॉक्स 89,000 की है और यहां की M.Tech की fees अप्रॉक्स 2,00,000 पर एनम की है. Management की field में आप यहां से B.B.A. & M.B.A. कर सकते हैं. B.B.A. की fees 1,12,000 और M.B.A. की fees यहां की 2,60,000 पर एनम की है. M.B.A. & B.B.A. में आपको यहां पर marketing, finance, data analytics, system management जैसे specializations भी मिलते हैं. Computer application की field में आप यहां से BCA, MCA, BCA, MCA integrated course कर सकते हैं. BCA की fees 70,000, MCA की fees 1,77,000 और BCA, MCA integrated course की fees अप्रॉक्स 89,200 की है. आप यहां से B.A.C. honors, data science, microbiology, economics, information technology, bio technology, mathematics, earth science, media science, physics, chemistry में कर सकते हैं. जिसकी fees अप्रॉक्स 1,50,000 पर एनम की है. इसी के साथ आप यहां से pharmacy में B.Farma भी कर सकते हैं. जिसकी fees अप्रॉक्स 1,60,000 पर एनम की है. टेक्नो इंडिया युनिवर्सिटी में आपको hostel within the campus मिलता है. जिसकी fees अप्रॉक्स 75,000 पर एनम की है. अगर आप यहां के और भी courses के बारे में detail में जाना चाहते हैं. तो link मैंने description box में दिया है. आप उस पे click करके सभी information को check कर सकते हैं. अब हम बात करते हैं यहां की eligibility की. टेक्नो इंडिया इनवर्सिटी कॉलकता के काफी सारे courses में आपको entrance basis पे admission मिलता है. जैसी कि अगर आप यहां से BTEK करना चाहते हैं तो WB, JWE या फिर JEE, Mains की rank के basis पे score के basis पे आप यहां पर BTEK के लिए apply कर सकते हैं. इसी तरह अगर आप यहां से MBA करना चाहते हैं तो CAT, M CEMET के score पर आप यहां पर MBA के लिए apply कर सकते हैं. बट इसके सासाथ आप BTEK, BBA, BCA courses में merit basis पे भी apply कर सकते हैं. अगर आप यहां से BTEK करना चाहते हैं तो 12th में 65% अलबब marks होने पर आप यहां पर BTEK courses में भी apply कर सकते हैं. इसी तरह से अगर आप BBA करना चाहते हैं तो 12th म 50% अलबब marks होने पर आप यहां पर BBA course के लिए भी apply कर सकते हैं. अब हम बात करते हैं यहां के placement की. देखे टेक्नो इंडिया युनिवरसिटी का overall placement अप्रॉक्स 60-65% का है. स्टुडेंट रिव्यूस के हिसाब से अगर आप यहां से BTEK CSC करते हैं तो BTEK CSC का अप्रॉक्स placement 80-85% का है. BTEK CSC करके आपको on an average 3-5 लाग तक का placement मिल सकता है. Although university अपना average placement 7 लाग पर आनम और highest placement अप्रॉक्स 24 लाग का claim करती है. But student reviews के हिसाब से लगबख 75-80% students को BTEK CSC यहां से करके average 3-5 लाग तक का ही placement मिलता है. इसी तरह से अगर आप यहां से BCA करते हैं तो BCA में भी 75-80% students को यहां से 2-3 लाग का maximum 4 लाग का placement मिल जाता है. आपको यहां से Ashoka, TCS, Wipro, Infosys, Tech, Mehandra जैसी companies में placement मिल सकता है. अगर हम MBA की बात करें तो MBA का भी यहां का placement average 55-60% का है. Approx 70-80% students को यहां से 2-4 लाग का ही package मिलता है. तो एक बार आप जिस भी course में यहां पर admission लेना चाहते हैं. उस course के placement को एक बार खुछ से जरूर चेक कर लें. एक बार student के reviews चेक कर लें. हो सके तो university भी visit करें, वहां पे भी student से connect करें और उसके बाद में ही admission लें. और अगर आपको कोई doubt, कोई question होता है तो आप हमसे WhatsApp, Instagram या फिर हमारी वीडियो में comment करके हमसे connect कर सकते हैं. हम कोशिश करेंगे कि आपके सभी question का answer हम आपको जल्दी से जल्दी दें. Friends, I hope हमारे इस वीडियो से आपको टेक्नो, इंडिया, इनिवर्सिटी, कॉलकटा की information जरूर मिल गई होगी और आप ये decide कर पाएंगे कि आपको यहां से कौन सा course करना चाहिए. अगर आपको हमारे वीडियो useful लगाओ, अच्छा लगाओ, तो इसे like जरू करते हैं, अपने friends के साथ good care of yourself, bye-bye.